Welcome back the Delta Trading channel दोस्तों। आज हमने आपको कुछ ट्रेड दी थी, सबसे पहले उसको एनालाइज कर लेते हैं। दोस्तों ये हमारे The Delta Trading चैनल का Telegram ग्रुप है, जिसमें आपको डेली ट्रेड मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ। तो आज हमने आपको जो ट्रेड दी थी वो हम एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए ये मॉर्निंग में अराउंड सात बजे के आसपास मैंने आपको ट्रेड दी थी। एक मैंने आपको बोला था बाईस सॉरी तेईस दो सौ की पुट को शॉर्ट मारना था, जिसका प्रीमियम अराउंड ट्वेंटी फाइव के अराउंड चल रहा था, twenty five to twenty five to twenty eight के आसपास। और एक मैंने आपको दी थी twenty four thousand two hundred की कॉल को शॉर्ट मारना था, उसका ही premium twenty three to twenty eight के आसपास चल रहा था, ठीक है। और इन दोनों पे हमारे टारगेट हिट हुए। ये जब मैंने ट्रेड ली थी तो उस टाइम इतना लॉस मेरे को शो कर रहा था। Then उसके बाद मैंने आपको इसके अंदर हमारे टारगेट हिट हो गए थे अराउंड शाम को डेढ़ बजे, दोपहर को डेढ़ बजे के आसपास हमारे टारगेट हिट हो गए थे दोनों ट्रेड में, जिसका प्रॉफिट यहाँ पे रनिंग के लिए जब मैं क्लोज करने जा रहा था तो उस टाइम मैंने अपना स्क्रीनशॉट भी ले लिया था, उसके साथ मैंने आपको शेयर किया था। अगर इस चैनल पे आपका आपको ज्वाइन कर रहा है तो इस चैनल का लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और हमारी जो भी ट्रेड हम आपके साथ, जो भी ट्रेड हम लेते हैं उसको हम आपके साथ शेयर करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज की टेक्निकल एनालिसिस वीडियो में हम देख चेक करते हैं हमारे को कहाँ पे ट्रेड हमको मिलेगी लेते हुए, हम एक बार देखते हैं। तो सबसे पहले हम वर्ल्ड इंडेक्स को चेक कर लेते हैं। तो वर्ल्ड इंडेक्स में अगर हम देखते हैं तो पूरा का पूरा वर्ल्ड इंडेक्स बेरिश है, आप देख सकते हैं सारा वर्ल्ड इंडेक्स नेगेटिव हो रहा है। और यहाँ पे सबसे पहले हम डाउन जोन को चेक कर लेते हैं। डाउन जोन अभी भी देखिए दो सौ बीस पॉइंट डाउन ओपन होने के चांस है। तो ये अराउंड डाउन जोन जहाँ ओपन हो रहा है वो है तैंतीस हज़ार आठ सात सौ पैंतीस के आसपास। तो सबसे पहले हम डाउन जोन के चार्ट एक बार कैप्चर करने की कोशिश करते हैं कि हमारे को डाउन जोन कहाँ पे आज ट्रेड करने के लिए दिखाई दे सकता है। देखिए दोस्तों ये हमारे डाउन जोन का चार्ट था। सबसे पहले हम इसमें वन डे का चार्ट ओपन करेंगे और वन डे के चार्ट अगर हम देखते हैं, एक मिनट ओपन होने दीजिए इसे। ठीक है दोस्तों ये हमारा वन डे का चार्ट था, जिसमें मैंने आपको इसमें सपोर्ट रजिस्टेंस पहले भी बनाए हुए थे। जब भी मैंने आपको कहा था कि चौंतीस हज़ार से ऊपर एक क्लोजिंग देता है डे चार्ट में, तभी हम इसको बुलिश मानेंगे। तो इसने आज क्या हुआ था, कल आ, कल जब इसने ट्रेडिंग करी थी तो चौंतीस हज़ार से ऊपर तो गया था, बट ये क्लोजिंग नहीं दे पाया। क्लोजिंग इसने दी तैंतीस हज़ार नौ सौ अस्सी के आसपास। और उसके बाद अब जो ये ओपन होने वाला है वो तीन सौ पॉइंट डाउन ओपन होने वाला है करीबन सात सौ पैंतीस यहाँ पे। तो एक छोटा सा माइनर सा सपोर्ट है, अगर ये यहाँ से डाउन होता है तो मैं आपके लिए बताऊँ कि अगर आपको यहाँ से ये तैंतीस सात सौ से नीचे अगर डाउन जोन मिलता है और तैंतीस सात सौ से नीचे और तैंतीस पाँच सौ के ऊपर मिलता है तो may be down zone sideways हो जाएगा और हाई चांस है कि ये तैंतीस पाँच सौ को भी तोड़ के नीचे आ जाए। तो आज की जो ट्रेडिंग हम देख रहे हैं डाउन जोन पे वो हम बिल्कुल बेरिश नज़रिए से देख रहे हैं। एक बार अब इसको हम एक घंटे के चार्ट में फेवर कर लेते हैं कि एक घंटे के चार्ट में एक ऐसा बनता हुआ दिखाई दे रहा है हमारे को। देखिए दोस्तों एक घंटे का अगर आप चार्ट यहाँ पे भी देखते हैं तो आप यहाँ पे देख पाएंगे आराम से कि डाउन जोन ने इस ट्रेंड लाइन पे यहाँ पे सपोर्ट लिया था, पहला सपोर्ट, एंड then दूसरा सपोर्ट यहाँ पे लिया, ये इसको तोड़ के फिर से नीचे आ रहा है। तो आप यहाँ से देखते हो इस ट्रेंड लाइन को ये पहले से फॉलो कर रहा था, ये सपोर्ट था, इसने इस सपोर्ट को तोड़ा, then trend line को उसने बनाने के लिए यहाँ पे सपोर्ट लिया, then support पे थोड़ी देर ये रुका, स्टैंड किया, then ये नीचे आके दोबारा से ट्रेंड लाइन पे ही आया, ठीक है। अब ये दोबारा से फिर यहाँ से उठ के ऊपर गया था, अब यहाँ से नीचे जा रहा है तो सेम है, अगर ये सपोर्ट तोड़ता है जो कि आज मार्केट इसके नीचे ओपन होने वाली है। तो मार्केट में थोड़ा सा पुल बैक आपको देखने को मिल सकता है तैंतीस नौ सौ के आसपास, देन ये दोबारा से तोड़ेगा और इसका नेक्स्ट जो टारगेट होगा, सबसे पहला टारगेट है तैंतीस चार सौ और उसके बाद ये इसी को तैंतीस दो सौ के लिए टच करने के लिए आएगा। अगर इसको ऊपर जाना है तो उसके बाद ही यहाँ से हमारे को ऊपर देखने को मिलेगा। तो आज की जो भी ट्रेड है मोस्टली हमारे को बेरिश मार्केट यहाँ से दिखाई दे रही है, तो हम जो भी ट्रेड लेंगे वो हम कॉल को शॉर्ट करेंगे मोस्टली, ठीक है। अगर हमारे को इसके अंदर डाउन जोन कहीं मिलता है पाँच सौ, तैंतीस पाँच सौ और तैंतीस सात सौ के बीच में, इतनी ट्रेड में कहीं मिलता है, मैं आपको क्लियर करके एक बार दोबारा समझाता हूँ। अगर डाउन जोन हमारे को तैंतीस पाँच सौ से ऊपर क्लोजिंग देता हुआ दिखता है और तैंतीस सात सौ के बीच में अगर मिलता है, अगर इस रेंज में डाउन जोन हमारे को कल मॉर्निंग में आज की जो क्लोजिंग है यहाँ मिलती है, तो कल मॉर्निंग में हम btc में साइडवेज मार्केट को कैप्चर कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जब तक अगर वो इसके नीचे मिलता है तो हम सिर्फ कॉल को शॉर्ट मारेंगे यहाँ से, ठीक है। अगर इसके ऊपर मिलता है तो हम सिर्फ पुट को शॉर्ट मारेंगे, ठीक है। तो चलिए इसी बेस पे अब हम btc के चार्ट को एनालाइज करने की कोशिश करते हैं। ये दोस्तों हमारा btc का चार्ट है। पहले हम इसको वन डे के चार्ट में देख लेते हैं कि वन डे के चार्ट में ये हमसे क्या कह रहा है। देखिए दोस्तों वन डे के चार्ट में मैंने सिंपल बताया था, इसने जो पहला सपोर्ट लिया था अपना यहाँ से लिया था, जिसको ये ब्रेक नहीं कर पाया था। ये यहाँ पे पहला सपोर्ट था, यहाँ से ब्रेक करते हुआ इसने सपोर्ट यहाँ पे लिया था पहला इक्कीस पाँच सौ के आसपास। देन ये इसने दोबारा से सपोर्ट लेने आया था अठारह पाँच सौ के आसपास, फिर ये ऊपर गया, फिर नीचे आया, इसी रेंज में काफ़ी टाइम तक हुआ। उसने जब सही अठारह पाँच सौ तोड़ा था तो काफ़ी टाइम उसने यहाँ पे भी बिताया था। अब इसके बाद वन डे के चार्ट में अगर आप देखते हैं तो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है कि हमारा जो btc है अभी यहाँ से अठारह हज़ार पाँच सौ का सपोर्ट तोड़ के और इक्कीस हज़ार पाँच सौ का सपोर्ट तोड़ के ऊपर चला गया था, ठीक है। और मैंने अपनी वीडियो में पहले भी आपसे कहा था कि इतनी सारी कैंडल यहाँ पे बना रहा है, ना ये ऊपर को बंद दे रहा है ना ये नीचे को क्लोजिंग दे रहा है। इसका मतलब हाई चांस प्रोबेबिलिटी है कि यहाँ से मार्केट ब्रेकआउट देगी और ये ट्वेंटी फाइव को टच करने के लिए जाएगा जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव को टच करने के लिए जाएगा। इसने ना तो ये ट्वेंटी फोर को टच कर पाया, ट्वेंटी थ्री नाइन हंड्रेड के आसपास हाई लगा के ये वापसी आ गया, ना ये ट्वेंटी फाइव को लिया। इसका मतलब इसने एक पोज लिया है। अगर उस पोज को अगर हम देखते हैं वन डे के चार्ट में तो हमारे को बस इतना ही शो कर रहा है कि अभी मार्केट बेरिश नहीं है जब तक कि ये ट्रेड लाइन, जो ये ट्रेड लाइन है हमने बनाई, जब तक ये नहीं तोड़ता है। अगर यहाँ से इस ट्रेड लाइन को तोड़ के क्लोजिंग देता है तो पहला जो सपोर्ट होगा वो बाईस हज़ार का निकल के आएगा इसके लिए, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं और इसको समझने की कोशिश करते हैं। अगर हम यहाँ पे चार्ट लगाते हैं दोस्तों, हाँ, अब हम चार्ट लगाते हैं चार घंटे का इसमें, और चार घंटे का चार्ट लगाने से हमारे को और भी क्लियर हो जाएगा इसको थोड़ा सा। ये btc में जो मूवमेंट है वो मोस्टली वर्क करता है डाउन जोन के अकॉर्डिंग, जो कि मैंने कैप्चर किया है। इंडियन मार्केट से इतना वर्क नहीं करता है ये जितना कि डाउन जोन के टाइम पे इसमें वॉल्यूम होता है। तो अगर हम इस यहाँ पे देखते हैं चार घंटे के चार्ट पे, तो ये मैंने ट्रेड लाइन बनाई थी परसों, और इस ट्रेड लाइन के बेस पे यहीं पे आके सपोर्ट ले रहा है। इसने यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी बार सपोर्ट लिया है। पहले इसने यहाँ पे सपोर्ट लिया, फिर इसने यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे सपोर्ट लिया, अब ये चौथी बार यहाँ पे आके सपोर्ट ले रहा है। अगर इस सपोर्ट से नीचे ये ब्रेक होता है तो डेफिनेटली ये फिर नीचे की तरफ जाएगा। इसका जो कि इसका पहला सपोर्ट बनता है वो बाईस हज़ार बनेगा, ठीक है। बाईस हज़ार के सपोर्ट के बाद अगर ये यहीं पे सस्टेन करता है तो ठीक है, अदरवाइज ये और भी नीचे फॉल हो सकता है, ठीक है। तो चार घंटे के चार्ट में हमने देख लिया है कि हमारी जो ट्रेड लाइन है उस पर ये अभी सपोर्ट ले रहा है। तो अब इसको हम और छोटा करते हैं चार्ट को और कोशिश करते हैं कि हम पढ़ने की कोशिश करेंगे एक घंटे के चार्ट पे ये क्या बनाता है।
ठीक है, अब हम आते हैं इसके एक घंटे के चार्ट पे। तो एक घंटे के चार्ट पे अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे भी आपको सिमिलर पैटर्न बनता हुआ दिखाई देगा, सिमिलर कंडीशन आपको दिखाई देगी, बस वो उसका टाइम फ्रेम छोटा हो रहा है। एक बार आने दीजिए, एक्चुअली मेरा नेट काफ़ी स्लो चल रहा है आज, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कर रहा है, हम वेट कर लेते हैं, कोई नहीं। ये दोस्तों हमारा एक घंटे की कैंडल का चार्ट है और एक घंटे की कैंडल पे मैंने आज मॉर्निंग में ये ट्रेड लाइन बनाई थी और इस ट्रेड लाइन के बेस पे मैंने आज आपको जो भी ट्रेड दी थी इसी ट्रेड लाइन के बेस पे ट्रेड दी थी कि जब तक ये ट्रेड लाइन को क्रॉस नहीं करता है नीचे, जब तक मार्केट नीचे नहीं आएगी तब तक हम पुट साइड ठीक थे, और जब तक इसका हाई नहीं तोड़ता है, और जब तक मैंने सोचा था इसका हाई नहीं तोड़ता, ये हाई था तेईस आठ सौ के आसपास, तब तक हम यहाँ पे सेफ थे। तो आज हमने जो मॉर्निंग में ट्रेड ली थी वो अराउंड ली थी सात बजे के आसपास। तो अगर आप उसको भी चेक करते हैं एक बार तो मैं आपको बताता हूँ सात बजे मार्केट कहाँ पे थी। सात बजे मार्केट दोस्तों अराउंड यहाँ पे थी, इस कैंडल पे कहीं वर्क कर रही थी सात बजे। हाँ, सात बजे मार्केट इस कैंडल के आसपास कहीं वर्क कर रही थी और इस कैंडल पे हमने ट्रेड ली थी। ये मैंने सोचा हुआ था अपना हाई था, ये इसको नहीं तोड़ेगा, और ये ट्रेड लाइन थी कि मार्केट दो बजे तक या जब तक हम ट्रेड में तब तक अगर इस रेंज में रहती है हमारा टारगेट हिट होता है तो ठीक है, अदरवाइज हम उसको निकल जाते हैं। लेकिन उससे पहले हमारा टारगेट यहाँ पे कहीं हिट हो गया है, यहाँ पे हमारा टारगेट हिट हो गया था साढ़े बारह एक बजे के आसपास हमारा टारगेट हिट हुआ। जैसे हमारा टारगेट हिट हुआ वहाँ से इसने इस ट्रेड लाइन के नीचे एक ब्रेक दिया और उसके बाद देखिए कितनी तेज़ी से गिरी है। ठीक है, अब इसने हमारी दूसरी ट्रेड लाइन पे आके सपोर्ट लिया है, तो अब यहाँ पे अगर ट्रेड लाइन इसी पे सपोर्ट लेके ये चलता है तो ठीक है, अदरवाइज हम इसको बोल सकते हैं कि अगर ये यहाँ से इस ट्रेड लाइन के नीचे क्लोजिंग दे देता है तब ये एक बेरिश मोड में जाएगा। अब एक बार पंद्रह मिनट के चार्ट में हम इसको और क्लियरली तरीके से समझ लेते हैं। ये दोस्तों हमारा पंद्रह मिनट का चार्ट है, तो पंद्रह मिनट के चार्ट पे अगर आप देखते हैं तो इस ट्रेड लाइन को अभी सपोर्ट कर रहा है ये। अगर इस ट्रेड लाइन को ब्रेक करता है तो पहला जो सपोर्ट है इसका जो है वो है बाईस हज़ार आठ सौ और ऊपर का जो रेजिस्टेंस इसका निकल के आ रहा है वो है आप कह सकते हो तेईस हज़ार तीन सौ। अब इस रेंज में अगर मार्केट रहती है, इस रेंज में मार्केट अगर रहती है तब हम कह सकते हैं एक साइडवेज है। अगर ये बाईस हज़ार आठ सौ को तोड़ के नीचे मिलेगी तो हम यहाँ से कॉल को शॉर्ट मारेंगे, तो हाई चांस होंगे कि हमारे डाउन जोन जो होगा वो भी हमारे को पाँच सौ से नीचे मिलेगा अगर ये बाईस हज़ार आठ सौ से नीचे आती है। और अगर डाउन जोन तैंतीस हज़ार पाँच सौ से नीचे आता है तो डेफिनेटली ये बाईस हज़ार आठ सौ से नीचे आएगी। और अगर डाउन जोन यहाँ से रिकवर कर लेता है चौंतीस हज़ार से अब वो एक क्लोजिंग दे देता है हमारे को, तो हमारा जो btc है वो भी हमारे को तेईस हज़ार तीन सौ से ऊपर ट्रेड करता हुआ हमारे को कल मिल सकता है। तो इस बेस पे हमारी एनालाइज है। अगर जो भी ट्रेड हमारी बनेगी मैं आपके साथ अपने Telegram चैनल पे आपके साथ शेयर करूँगा। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और मेरे Telegram चैनल का ग्रुप का चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।